एक के बाद एक कई भरष्टाचार के आरोपों में घीरी केश्रिवाल सरकार लगातार विवादों के घेरे में हैं परीडाम ये है कि अब अर्विंद केश्रिवाल के नेता ही पार्टी से दूरी बनाने में जुट गए हैं आज शुकरवार को दिली में बवाना के पार्षद पवन सहरावत ने पार्टी से त्याग पत्र दे दिया उन्होंने त्याग पत्र देने का प्रमुख कारण आमाद्मी पार्टी की गलत मीथियों और प्रश्चाचार को बताया है दिली के कारिकारी अध्यक्ष विरेंदर सचदेवा की उपस्तिती में पार्षद पवन सहरावत ने बीजेपी की सद्यसिता ग्रहन की है बीजेपी में शामिल होने के बाद पाच्छत पबन सहरावत ने आमादमी पार्टी और अर्विंद केज्रिवाल पर गंपीर आरोप लगाते हुए कहा केज्रिवाल सरकार के ब्रश्चाचार की वज़ह से ही उन्होंने आमादमी पार्टी चोड़ने का निरने किया है उसके वावजूद जो आमादमी पार्टी में अर्विंद केज्रिवाल जी की सरकार में जो ब्रश्चाचार होते रहे हैं उन ब्रश्चाचार को देखते हुए हमारा इस पार्टी में दम गुटने लगा उसके बावजूद चुनाओ होने के बाद हमारे से पूरा दबाओ बना रहा कि आप पूरा चैहाउस की बात हो पूरा हला मचा के रखो ताकि अभी चुनाओ नहीं हो और मेर तो हमारा ही बनना है आप पूरा इसे हला करते रहों फिर उसके बाद 22 तारिक को हमारे मेर के चुनाओ हुआ मेर का और डिप्टी मेर का चुनाओ शांती पूर्ण हुआ और मेर बनने के बाद जो दुरवगय हुआ हाउस में वो आम आदमी पार्टी की मेर बनने के बाद उनके इसारे पे जो पारसदों को बोला गया था वो सभी मीडिया कर्मियों ने आपने सभी ने दिखाया के कैसे बोतल मारी गई कैसे कुर्शी मारी गई हमारे को बोला यही गया था ऐसे करो ऐसे करो और तो इनका यह रविया देखते हुए आज हमने आमादमी पार्टी को छोड़कर और मोदी जी विचार धारा बीजेपी को जोएन किया हम को जो बाइस तारिक को मेर मिला उसने पूरे सदन को पूड़ा ही कूड़ा कर दिया पूरी बोतले चली पूरी कुर्शिया चली ये दुर्ब अगय पूर्ण ये पूरे दिल्ली ने पूरे भारतवर्श ने पूरे देश ने दिख्या है तो ये एक आमादमी पार्टी अच्छे विचार धाराक की पार्टी नहीं है और हमने इसलिए आमादमी पार्टी को छोड़ दिया कि आमादमी पार्टी के इस केजरिवाल की पार्टी में जो बस्टाचार है मैंने उसलिए पार्टी सोड़ी और बास्ताइक को जो हमारे मेर का चुना हुआ उसमें हमारी किसी भी पार्टी से हो हमारी बेहन हो हमारी बेटियां है वो पार्शत थी वो भी रोने लग रही थी जब वो बोतले फैकी जा रही थी कुर्सी मारी जा रही थी ऐसे हमने अपने इत्यास में इतने साल हमने भी राजनित्ती करते होगे बता दें कि दिल्ली की के जिवाल सरकार शराब घोटाला, शिक्षा घोटाला समेट कई मामलों में पानूनी रूप से खिर चुकी है पार्टी के मंत्री और बड़े नेता इनारोपों में जेल की हवा खा रहे हैं वही एक दिन पहले गुरुवार को पंजाब के बठिंडा से आमादमी पार्टी के विधायक अमितरतन कोट फता को पंजाब विजिलेंस ब्यूरो ने रिश्वत क्यारों में गिरफतार किया था क्योंकि 16 फरवरी को बठिंडा में उनके पी ए रिशम गर्ग को 4 लाख रुपे की रिश्वत लेते रंगे हाथ पकड़ा गया था वही शराब घोटाले के तार अब सीधे CM के जिवाल से भी चुड़ते दिख रहे हैं क्योंकि इस मामले में गुरुवार को ही E.D. ने के जिवाल के पी ए को पूझताज के लिए नोटिस भेज कर तलब किया है वहीं इससे पहले CBI ने भी डिप्टी CM मनेश सिसोद्या को इस मामले में समन भेजा था